हेलो एवरीवन, सो आज हम जानेंगे कि आप iim rohtak से कैसे PhD में एडमिशन ले सकते हो। तो किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले हम कुछ बातें सबसे पहले हमारे दिमाग में आती हैं। हम सबसे पहले ये सर्च करते हैं कि उस इंस्टीट्यूट या उस कॉलेज या उस यूनिवर्सिटी की एनआईआरएफ रैंकिंग कितनी है। तो मैनेजमेंट कैटेगरी में iim rohtak की जो रैंकिंग है वो है twelfth. So according to NIRF ranking 2023 जो रैंकिंग है मैनेजमेंट कैटेगरी में वो ट्वेल्थ है iim rohtak की। तो अब हम जान लेते हैं कि क्या क्राइटेरियाज होते हैं iim rohtak में एडमिशन लेने के, क्या eligibility होती है, कितनी फीस होती है, कौन-कौन से एग्जाम्स देने पड़ते हैं और स्टाइपेंड का कुछ क्राइटेरिया भी हम देख लेते हैं कि कैसे होता है iim rohtak में। तो अब सबसे पहले बात कर लेते हैं वो कौन-कौन से कोर्सेज हैं, कौन-कौन से एरियाज हैं या रादर डिसिप्लिन हैं जिसमें आप iim rohtak में PhD में आप एडमिशन ले पाओगे। तो सबसे पहला जो आ, कुछ ब्रॉड एरियाज हैं वो है इकोनॉमिक्स एंड अब कई कई जैसे हम बोलते हैं कि PhD में काफ़ी टाइम लग जाता है कंप्लीट होने में, लेकिन यहाँ पे इन्होंने website के ऊपर काफ़ी क्लियरली मेंशन किया है कि जो कोर्स की जो ड्यूरेशन होगी वो फोर इयर्स होगी। जो PhD IIM से जो PhD करेंगे रोहतक से, उसकी जो ड्यूरेशन है वो फोर इयर्स होगी। अब ये जब कोई भी बच्चा PhD करता है iim rohtak से तो उसको कुछ स्टाइपेंड मिलता है, कुछ कंटिजेंसी अमाउंट कुछ मिलता है, नेशनल इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में को अटेंड करने के लिए कुछ कुछ अमाउंट मिलता रहता है। तो अब इसकी बात हम धीरे धीरे आगे करेंगे। तो इससे पहले हम जान लेते हैं कि जो eligibility क्राइटेरिया होता है वो क्या होता है, कि कौन-कौन से बच्चे हैं जो कि एलिजिबल होते हैं iim Jammu में PhD में एडमिशन लेने के लिए, कौन से बच्चे एलिजिबल होते हैं। तो सबसे पहले तो पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन बच्चा होना चाहिए, बच्चे ने की होनी चाहिए, और उसकी कुछ परसेंटेज इन्होंने डिफाइन कर रखी होती है कि मिनिमम इतने परसेंट मार्क्स उस बच्चे के होने चाहिए PhD में iim rohtak में एडमिशन लेने के लिए। तो अब ये बात कर लेते हैं, तो अब, अब ये बात कर लेते हैं कि पीजी में 55% मार्क्स होने चाहिए। पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन में fifty percent, 55% marks minimum या फिर इक्विवेलेंट सीजीपीए जो आजकल चल रहा है। इसके अलावा बैचलर्स में, बैचलर्स अब या तो ये होना चाहिए, अब इसके साथ और है पीजी में 55% मार्क्स या फिर बैचलर डिग्री में 55% मार्क्स, साथ में सीए, सीएस और सीडब्ल्यूए। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर उन्होंने पीजी हटा दिया, सेकंड वाले ऑप्शन में उन्होंने क्या डाल दिया, कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज डाल दिए बैचलर्स के साथ साथ। फर्स्ट वाले ऑप्शन में पोस्ट ग्रेजुएशन मांग रहा था विद मिनिमम 55% मार्क्स। सेकंड वाले ऑप्शन में कह रहा है कि बैचलर्स होनी चाहिए मिनिमम 55% मार्क्स के साथ, प्लस या कोई प्रोफेशनल कोर्स किया हुआ होना चाहिए, चाहे वो सीए हो, चाहे वो सीएस हो, चाहे वो सीडब्ल्यूए हो। थर्ड ऑप्शन कहता है, अब यहाँ पर और आ गया फिर से, ठीक है। अब थर्ड कहता है कि बैचलर्स में 55% मार्क्स होने चाहिए सेम, साथ में एलएलबी किए हुए होना चाहिए। अब तीसरा, चौथा ऑप्शन बताता है कि अगर कोई बच्चे, किसी बच्चे ने एमबीबीएस किया हुआ है और अब वो PhD करना चाहता है iim rohtak से, तो वो भी कर सकता है। तो यहाँ पर मिनिमम परसेंटेज 55% होनी चाहिए या इक्विवेलेंट सीजीपीए 55% मिनिमम होना चाहिए, प्लस 12 मंथ्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद एक और इन्होंने ऑप्शन दिया है कि जो अब एनईपी के तहत जो बैचलर का कोर्स था, जो पहले फोर, चार, तीन साल का होता था, अब इन्होंने 4 ईयर बैचलर डिग्री कोर्स कर दिया है। तो वो वाला कोर्स यानी कि 10+2+4 ये किया हुआ हो और इसमें इसके 6.5 सीजीपीए हो, प्लस 12 मंथ्स का एक्सपीरियंस हो, ठीक है, 12 मंथ्स का एक्सपीरियंस मांगता है। अब इसके अलावा यहाँ पर फिर से एक और आ गया, इसमें क्या है, इसमें ये कहता है कि जो पाँच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स, इंटीग्रेटेड कोर्स कैसे, बैचलर्स और मास्टर्स का जो पाँच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स होता है उसमें भी बच्चे के 55% मार्क्स होने चाहिए। तो ये तो सारी बात हो गई कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि कौन से बच्चे एलिजिबल हैं। इसके साथ साथ इसके साथ साथ कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं जो बच्चे को क्लियर किया हुआ होना चाहिए। अब वो कौन-कौन से एग्जाम्स होते हैं, वो है C A, sorry, C A T CAT, G R E या फिर जी मैट या फिर गेट, ठीक है, या फिर इन्होंने कहा है यूजीसी नेट। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि यूजीसी नेट वाले बच्चे भी डायरेक्ट इंटरव्यू में, अ, इन इंटरव्यू में बैठ सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसने जेआरएफ की बात नहीं की है, इन्होंने नेट की बात करी है, जो कि अब जो नया नोटिफिकेशन आया है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को जो आया था यूजीसी का, उसमें मेंशन था। अब ये जो नेट है वो है कैटेगरी टू का पार्ट, ये कैटेगरी टू का पार्ट है, वो वाले बच्चे भी डायरेक्टली अब इंटरव्यू में बैठ सकते हैं, ठीक है। बाय the way, अगर आप यूजीसी नेट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो please get in touch with Human Peritus. अब इसके अलावा अब इसकी एक और कंडीशन है कि जी मैट, G R E, CAT, GATE, इन सब की जो वैलिडिटी है, मतलब जब से ये आपका स्कोर आया है तब से लेकर के पांच साल के अंदर अंदर आपको ये एडमिशन लेना होगा iim rohtak में PhD के अंदर। तो इसकी वैलिडिटी इन स्कोर्स की कब तक है? पांच साल। अब इसके अलावा अब ये तो हो गए वो वाले बच्चे जो जिन्होंने ये जो पीजी यूजी वाला जो जो क्राइटेरिया है वो फॉलो किया, प्लस जो ये एंट्रेंस एग्जाम्स हैं वो दिए, CAT, GRE, GMAT, GATE, UGC NET, इनमें से कोई भी एक, ठीक है। अब उन लोगों की बात कर लेते हैं जिन्होंने ये वाले एग्जाम्स नहीं दिए। कौन कौन से? CAT, GRE, GMAT, GATE, UGC NET, ये वाले जो भी एग्जाम्स हैं वो उन्होंने नहीं दिए हैं, बट तब भी वो डायरेक्ट इंटरव्यू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वो कौन से वाले बच्चे होते हैं? वो बच्चे जिन्होंने एमबीए किया है किसी भी आईआईएम से और मिनिमम जो उनके मार्क्स हैं वो 6.5 सीजीपीए होने चाहिए। तो एमबीए अगर किसी ने किया है किसी भी आईआईएम से विद मिनिमम 6.5 सीजीपीए, तो वो वाले बच्चे भी iim rohtak में PhD में एडमिशन ले सकते हैं।
अब इसके अलावा, अब ये तो हो गए, ये तो दो कैटेगरीज हो गई। अब तीसरी एक और कैटेगरी है जो कि यहाँ पर डायरेक्ट इंटरव्यू डायरेक्ट इंटरव्यू से पहले iim rohtak का एक एंट्रेंस टेस्ट होता है। तो वो कौन कौन से बच्चे हैं जो वो एंट्रेंस देंगे और फिर इंटरव्यू में बैठेंगे, अब हम उन बच्चों की बात कर लेते हैं, ठीक है। अब वो बच्चे हैं, वो कैंडिडेट, वो वाला कैंडिडेट जिसको मिनिमम दो साल का एकेडमिक एक्सपीरियंस है। कौन सा एक्सपीरियंस है? एकेडमिक, एकेडमिक एक्सपीरियंस है प्लस मास्टर्स डिग्री है, ठीक है। इसके अलावा या फिर ये क्राइटेरिया हो गया। दूसरा क्राइटेरिया, वो कैंडिडेट जिसके पास एमफिल की डिग्री है, एमफिल, अब तो आ, क्या है कि एमफिल डिसकंटिन्यू हो गई है या आ, अब तो एमफिल नहीं करवाता है आ, इन इंडिया में कोई भी कॉलेज ऐसा नहीं है जहां पर एमफिल होती है, एमफिल डिसकंटिन्यू हो गई है। बट जिन्होंने पहले की हुई है एमफिल, वो वाले बच्चे भी आ, जो iim rohtak में PhD में एडमिशन ले सकते हैं, एमफिल किया हुआ कैंडिडेट। इसके अलावा वो वाला कैंडिडेट जिसके पास मास्टर्स है विद रेलेवेंट थीसिस। बहुत सारे जो यूनिवर्सिटी कॉलेजेस ऐसे होते हैं जहाँ पे मास्टर्स के दौरान थीसिस सबमिट करनी होती है, तो वो वाले बच्चे भी क्या क्या कर पाएंगे, iim rohtak का जो जो कॉलेज लेवल का, जो इंस्टीट्यूट लेवल का जो एक एंट्रेंस टेस्ट होता है वो उसको दे पाएंगे और फिर इंटरव्यू में बैठ पाएंगे। तो ये वाले, ये अब ये हमने क्यों बताया, क्योंकि वो वाले लोग जिन्होंने या तो जिनको एक्सपीरियंस है और मास्टर्स डिग्री है, या फिर जिनके पास एमफिल है, या फिर जिन्होंने मास्टर्स में कोई थीसिस सबमिट करी है और उनकी थीसिस पब्लिश हुई है, तो वो वाले बच्चे अब क्या करेंगे, एक iim rohtak का ही एक इंटरव्यू, एक सॉरी एंट्रेंस टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं रिसर्च एप्टीट्यूड टेस्ट। क्योंकि रिसर्च एप्टीट्यूड टेस्ट क्यों? क्योंकि PhD के अंदर रिसर्च ही करनी होती है मेनली। आप किसी भी टॉपिक के ऊपर किसी भी चीज के ऊपर आप रिसर्च करते हो, तो रिसर्च में एंटर होने के लिए, रिसर्च में एडमिशन लेने के लिए आपको ये वाला एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपके, आपने जो नेशनल लेवल के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जैसे कि कैट, जीआरई, गेट ये नहीं दिया है, तो आपको ये वाला एंट्रेंस देना पड़ेगा और उसके बाद आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाओगे, इंटरव्यू में आपको बैठने का मौका दिया जाएगा। तो अब जो जो एंट्रेंस टेस्ट है उसका कुछ सिलेबस भी वेबसाइट के ऊपर डिफाइंड है। अब वो क्या है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और वर्बल एबिलिटी और रिसर्च एप्टीट्यूड। ये क्योंकि ये रिसर्च एप्टीट्यूड टेस्ट है तो रिसर्च के बारे में भी कुछ कुछ चीजें पूछी जाएंगी। अब इसके अलावा हम कुछ बात कर लेते हैं स्टाइपेंड की। तो यहाँ तक हमने ये समझा कि तीन कैटेगरी हो गई मोटा मोटा। पहली कैटेगरी वो वाले बच्चे जिन्होंने नेशनल लेवल के एग्जाम्स दिए हैं, जैसे कैट, गेट, जीआरई, जीमैट या फिर यूजीसी नेट। दूसरे वो वाले लोग हैं जिन्होंने आईआईएम, किसी भी आईआईएम से मास्टर्स किया है, एमबीए किया है। और तीसरे वो वाले लोग जिनको कुछ एक्सपीरियंस है या जिन्होंने एमफिल किया है या मास्टर्स में थीसिस सबमिट किया है, तो उनको एक एंट्रेंस देना पड़ेगा, उसके बाद ये लोग इंटरव्यू में अपीयर होंगे। तो ये तो बात हो गई कि कौन-कौन से लोग कैसे कैसे एलिजिबल हो पाएंगे इंटरव्यू में बैठने के लिए। अब जैसे आपका इंटरव्यू क्लियर, इंटरव्यू क्लियर किस बेसिस पे होगा कि आपकी इंटरव्यू में कैसी परफॉर्मेंस है पहला तो, दूसरा आपका एकेडमिक बैकग्राउंड कैसा है, तीसरा आपके आपने एंट्रेंस में कैसा स्कोर किया है या आपके जो जो नेशनल लेवल का जो भी एग्जाम है उसमें आपका कैसा स्कोर है। तो इन सब चीजों को मिला करके एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। तो अब बात कर लेते हैं कि जो iim rohtak में जो पीएचडी रिसर्च स्कॉलर्स हैं उनको क्या-क्या चीजें मिलेंगी। अब उनको स्टाइपेंड मिलेगा। एक तो स्टाइपेंड कितना होता है, फर्स्ट टू इयर्स में जो स्टाइपेंड है वो है थर्टी फोर थाउजेंड और सेकंड और थर्ड और फोर्थ ईयर में, थर्ड एंड फोर्थ ईयर में जो स्टाइपेंड है वो है फोर्टी थाउजेंड। हमने बिगनिंग में ये वाली बात कर ली थी कि जो जो यहाँ से पीएचडी का जो ड्यूरेशन है वो चार साल है, इन वो इन्होंने स्पेसिफाई कर दिया है। प्लस कुछ मेरिट स्कॉलरशिप भी मिलती है, जैसे पंद्रह दस हजार रुपये सेकंड ईयर वाले बच्चे को पर मंथ, प्लस पंद्रह हजार थर्ड और फोर्थ ईयर वाले बच्चे को।
अब इन्होंने website के ऊपर एक नोट मेंशन है इनके website के ऊपर। वो नोट क्या है? वो नोट ये है कि इन्होंने स्पेसिफाई किया है कि जो भी बच्चा iim rohtak में PhD में एडमिशन लेगा उसकी जो ट्यूशन फी है, ध्यान देने वाली बात है ये काफी, जो उसकी ट्यूशन फी है वो वेव्ड ऑफ हो जाएगी। कोई ट्यूशन फी किसी भी PhD रिसर्च स्कॉलर से iim rohtak में चार्ज नहीं की जाती है। प्लस बस क्या चार्ज देना पड़ता है, क्योंकि PhD करते टाइम iim rohtak में ही रह के पढ़ाई करनी पड़ती है, तो जो जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया या फूड के जो भी चार्जेस वगैरह होते हैं, वो ऐसा जो छोटे मोटे जो चार्जेस होते हैं वो देने पड़ते हैं। तो आज हमने ये समझा कि हम iim rohtak में PhD में कैसे एडमिशन ले सकते हैं, कौन-कौन से बच्चे एलिजिबल है यहाँ पर। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं।